नमस्कार साथियों, मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का agriculture GK के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से बात करने वाला हूं agriculture में आने वाली Top 5 Jobs के बारे में। इन जॉब में जो आपके फ्रेशर होते हैं, जिनका अभी ग्रेजुएशन हुआ है, जिनकी bsc Agriculture कंप्लीट हुई है, वो भी अप्लाई कर पाएंगे। तो फ्रेशर भी इसमें एलिजिबल रहेंगे। मैं बात करूंगा आप सभी से Top 5 Highest Salary वाली agriculture जॉब के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और जानते हैं इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। उसके पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे agriculture GK ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है तो इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। हमारे ऐप पे आपको bsc Agriculture का फ्री नोट्स मिल जाएगा, मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, सिलेबस मिल जाएगा और बहुत सारा यहाँ पे आपको फ्री कंटेंट मिल जाएगा। इसके अलावा अफोर्डेबल प्राइस पे कोर्सेज मिल जाएंगे जिनको जाकर के आप चेक कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम बात करेंगे आपका जो नंबर 1 पे जॉब आती है वो है ibps agriculture field officer की जॉब। जैसा कि आप सभी को पता होगा, जो ibps afo होता है इसकी वैकेंसीज हर साल आती हैं और हर साल इसकी वैकेंसीज जो है वो आपका सितंबर अक्टूबर के महीने में आ जाती हैं और आपका अप्रैल के महीने तक आपको ज्वाइनिंग मिल जाती है। यानी कि टाइमली इसका सारा वर्क रहता है, आपका एग्जाम भी टाइम पे होता है और साथ-साथ में आपका जो रिजल्ट होता है वो भी टाइम पे आता है और आपको जो है जॉब भी टाइम पर मिल जाती है। तो ibps afo को आप बेस्ट agriculture जॉब मान सकते हैं क्योंकि इसकी वैकेंसीज हर साल देखने को मिलती हैं। अगर बात की जाए ibps afo के बारे में तो ये आपका एग्जाम जो होता है ये IBPS कराता है। एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर की पोस्ट आती है agriculture वालों के लिए और इसमें जो आपका सिलेक्शन होता है, पहले इसमें प्री एग्जाम होता है। प्री एग्जाम में आपका इंग्लिश, मैथ और रीजनिंग आती है। प्री एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद आप मेंस एग्जाम देते हैं। मेंस एग्जाम में agriculture आता है और फिर आपका इंटरव्यू होता है। इसके बेसिस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन होता है। फेज 1 की अगर बात की जाए, जो प्री एग्जाम होगा इसमें आपके एक सौ बीस, सॉरी, डेढ़ सौ मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे, 2 घंटे में आपको करना रहेगा। फेज 2 जो आपका मेंस होगा इसमें आपके 60 मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे, आपको 45 मिनट में करना रहेगा। और जो आपका लास्ट होता है इंटरव्यू, ये आपका 100 नंबर का होता है। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पे सिलेक्शन होता है। तो ये आपका ibps afo के बारे में इंफॉर्मेशन हो गई कुछ। इसके अलावा अगर बात की जाए ibps afo की एलिजिबिलिटी के बारे में तो ibps afo में अप्लाई करने के लिए जो आपकी एज लिमिट है वो मिनिमम ट्वेंटी ईयर और मैक्सिमम थर्टी ईयर होनी चाहिए। इसी के बीच वाले अप्लाई कर सकते हैं। कैटेगरी वालों को एज में छूट मिलती है और जो भी फ्रेशर हैं, एग्रीकल्चर ग्रेजुएट पूरा किए हैं, वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर बात की जाए ibps afo के एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में, तो अगर आपके पास जो है फोर ईयर की डिग्री है, आप अगर एग्रीकल्चर से ग्रेजुएट हैं, आपने bsc Agriculture पूरी करी है अपनी, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा बीएससी हॉर्टिकल्चर वाले, एनिमल हस्बेंड्री वाले, वेटरनरी साइंस वाले, डेयरी साइंस वाले, फिशरीज साइंस वाले, pisciculture, agriculture marketing and cooperation, cooperation and banking, agro forestry, forestry, agriculture biotechnology, food science, agriculture business management, food technology, dairy technology, agriculture engineering, sericulture, ये ग्रेजुएट भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपका ibps afo के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन हो गई जो आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद अगर बात की जाए कि ibps afo की अगर आप जॉब पा जाते हो तो आपको सैलरी क्या मिलती है, तो सैलरी यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में आपकी सैलरी लगभग जो है छत्तीस हज़ार चार सौ रुपये के आसपास रहती है और ये बढ़ करके आपकी जो है चौंसठ हज़ार छः सौ रुपये तक जाती है। तो काफ़ी अच्छी सैलरी यहाँ पे आपको मिलती है ibps afo में। तो ibps afo की वैकेंसियाँ हर साल आती भी हैं, इसकी तैयारी आप स्टार्ट कर सकते हैं अगर आपने अपना ग्रेजुएशन कर लिया है, या अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो भी इसकी तैयारी आप कर सकते हैं, जिससे आपका जब ग्रेजुएशन पूरा हो तो आप आराम से इसके एग्ज़ाम को क्रैक करके एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर बन पाएँ। हमारे प्लेटफॉर्म पे ibps afo के लिए कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है। इस कोर्स को आप जाकर के चेक कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको कंप्लीट सिलेबस का जो प्री होता है, मेंस होता है, इंटरव्यू होता है, तीनों के लिए कंप्लीट क्लास मिल जाएंगी, नोट्स मिल जाएगा, मॉक टेस्ट मिल जाएगा, प्रीवियस टेन ईयर के पेपर मिल जाएंगे और केवल सत्रह सौ रुपये इसकी फीस पड़ेगी आपको। ये बैच आप agriculture GK ऐप को इंस्टॉल करके या हमारी वेबसाइट agriculturegk dot in से बाई कर सकते हैं। सभी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। फिर आपका नंबर दो पे जो वैकेंसी आती है जिसमें एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स एलिजिबल रहते हैं और ये वैकेंसी आपका हर साल आती है, वो आपकी है नाबार्ड असिस्टेंट मैनेजर की जॉब। नाबार्ड असिस्टेंट मैनेजर की जो जॉब होती है इसमें भी एग्रीकल्चर वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसमें भी आपका हर साल वैकेंसियाँ आती हैं। तो जान लेते हैं कि आपका नाबार्ड के बारे में क्या क्या इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। तो पहली बात, जो आपका नाबार्ड होता है इसका फुल फॉर्म क्या होता है, National Bank for Agriculture and Rural Development. ये आपका एक एग्रीकल्चर का बैंक है जो कि आपका बेसिकली एग्रीकल्चर और जो आपका ग्रामीण एरिया होते हैं उनके विकास के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इसमें आपकी नाबार्ड की तरफ से वैकेंसीज आती हैं असिस्टेंट मैनेजर के लिए और जो आपका नाबार्ड होता है इसमें वैकेंसियाँ हर साल आती हैं। जो फ्रेशर बच्चे हैं जो आपका इसी साल ग्रेजुएट हुए हैं वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो आपका सिलेक्शन होता है इसमें आपकी तीन फेज होती हैं। पहला आपका जो है प्री एग्जाम होता है, फिर आपका मेंस एग्जाम होता है, फिर आपका यहाँ पे साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है और इंटरव्यू होता है। इसके बेसिस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन होता है। अगर बात की जाए प्री एग्जाम की, तो प्री एग्जाम में आपके 200 नंबर के एक क्वेश्चन रहते हैं जो कि आपको 120 मिनट में करना रहता है। मेंस एग्जाम की अगर बात की जाए तो जो आपका agriculture की पोस्ट होती है, इसमें आपका पहले जनरल इंग्लिश का डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है जिसमें आपके 100 मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं और आपको ये करना रहता है डेढ़ घंटे में। फिर आपका जो पेपर टू होता है, इसमें आपका agriculture आती है, ये आपका पेपर ऑब्जेक्टिव भी होता है और डिस्क्रिप्टिव भी होता है। फिर आपका साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है जो कि आपका ऑब्जेक्टिव होता है और लास्ट में आपका इंटरव्यू होता है। इसके कंप्लीट एग्जाम पैटर्न सिलेबस पे मैं वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। बाकी यहाँ पे जो आपकी इंपॉर्टेंट जानकारी है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये आपका नाबार्ड का सिलेक्शन प्रोसेस होता है, यानी कि आपका इसमें पहले प्री एग्जाम होगा, फिर मेंस एग्जाम होगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा। इसके बेसिस पे यहाँ पे आपका असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट पे सिलेक्शन होगा। अगर बात की जाए नाबार्ड में अप्लाई करने के लिए आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, तो नाबार्ड में अप्लाई करने के लिए आपकी जो एज लिमिट है वो 21 से 30 साल के बीच में होनी चाहिए, तभी इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। कैटेगरी वालों को एज में छूट मिलती है, वो आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास agriculture में या एलाइड में ग्रेजुएशन की डिग्री है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि bsc Agriculture वाले, और जो एलाइड वाले हैं वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद अगर बात की जाए नाबार्ड की सैलरी के बारे में, तो जो नाबार्ड आपका होता है असिस्टेंट मैनेजर की जब आप जॉब पा जाते हो तो आपको सैलरी काफ़ी अच्छी मिलती है। लगभग आपकी जो सैलरी होती है वो एक लाख बीस हज़ार रुपये पर मंथ तक आपको यहाँ पे मिल जाती है। पे स्केल की अगर बात की जाए तो आपका जो है चौवालीस हज़ार पाँच सौ से एक लाख पचास हज़ार रुपये पर मंथ तक आपका पे स्केल रहता है। बेसिक पे यहाँ पे आपका चौवालीस हज़ार पाँच सौ रहता है और जो मंथली ग्रॉस सैलरी मिलती है वो आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये के आसपास मिलती है। तो काफ़ी अच्छी जॉब है, इसकी वैकेंसी भी हर साल आती है। इसके फॉर्म की अगर बात की जाए तो इसके फॉर्म आपका जो है सितंबर में आ जाते हैं और सितंबर में फॉर्म आते हैं और ये मान के चलिए आपका जो है इसका एग्ज़ाम वगैरह हो जाता है अक्टूबर के लास्ट तक प्री का, और मेंस का एग्ज़ाम आपका दिसंबर तक हो जाता है और आपका वही जनवरी फरवरी तक आपको ज्वाइनिंग मिल जाती है। तो ये भी काफ़ी अच्छी जॉब है, इसके लिए भी आप ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट, अगर आप लोग नाबार्ड के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो नाबार्ड के लिए जो agriculture वाला पार्ट आता है उसके लिए हमारे प्लेटफॉर्म पर ई बुक अवेलेबल है। इस ई बुक को बाई कर सकते हैं। ये आपको पीडीएफ फॉर्मेट में इसकी ई बुक दी जाएगी। इस पीडीएफ में जो आपका 40 नंबर का agriculture आता है वो पूरा कवर किया गया है। ई बुक पीडीएफ के लिए आपको छः सौ रुपये पे करना पड़ेगा। अगर आपको इसका सैंपल देखना है तो मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप करिए, या अगर आप इसे बाई करना चाहते हैं तो मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप करिए।
नेक्स्ट आपका जो जॉब आती है वो है इफको एग्रीकल्चर ग्रेजुएट ट्रेनिंग की जॉब। इफको की वैकेंसी भी प्रीवियस थ्री ईयर से लगातार आ रही है और ये आपका फर्टिलाइजर कंपनी है, इसमें भी आपकी वैकेंसियाँ आती रहती हैं और काफ़ी अच्छी जॉब मानी जाती है। तो इसके लिए भी आप ट्राई कर सकते हैं। जो फ्रेशर होते हैं, जिनका अभी ग्रेजुएशन हुआ है एग्रीकल्चर से, वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर बात की जाए इफको की, तो ये इस इफको का फुल फॉर्म क्या होता है? Indian farmers fertiliser cooperative limited. IFFCO AGT की यहाँ पे पोस्ट आती है। एजीटी का फुल फॉर्म होता है एग्रीकल्चर ग्रेजुएट ट्रेनी और इसमें जो आपका सिलेक्शन होता है इफको में, वो पहले आपका यहाँ पे प्री एग्जाम होता है, फिर मेंस एग्जाम होता है, फिर आपका इंटरव्यू होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, इसके बेसिस पे यहाँ पे आपका सिलेक्शन होता है। एज लिमिट की अगर बात की जाए तो आपकी एज जो है वो तीस साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए, तभी इसमें आप अप्लाई कर पाएंगे। आप कैटेगरी वालों को छूट मिलती है, जो आपका एससी और एसटी से बिलोंग करते हैं उनको छूट मिलती है पाँच साल की, और जो बिलोंग करते हैं ओबीसी से उनको छूट मिलती है तीन साल की। इसके बाद अगर बात की जाए इफको में आपका अप्लाई करने के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में, तो इफको में अप्लाई करने के लिए आपके पास जो है BSc Agriculture होना चाहिए। साथ साथ में अगर आप लास्ट सेमेस्टर में हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा जो आपका बीएससी में नंबर है उसकी अगर बात की जाए तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, एससी और एसटी के फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए, तभी वो अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपके मार्क्स इससे कम हैं आपकी बीएससी में तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो ये भी आपकी अच्छी जॉब है, इसकी वैकेंसी भी हर साल आती है, इसके लिए भी आप ट्राई कर सकते हैं। अगर बात की जाए इफको की सैलरी के बारे में, तो इफको की जो सैलरी होती है, जब आप एग्रीकल्चर ग्रेजुएट ट्रेनी बन जाते हैं तो आपको बेसिक पे कितना मिलता है, पे स्केल इसका रहता है सैंतीस हज़ार से सत्तर हज़ार रुपये के आसपास, और पे लेवल थ्री रहता है। बेसिक पे यहाँ पे आपको मिलता है सैंतीस हज़ार रुपये। इसके अलावा जो डीए होता है वो मिलता है आपका बारह हज़ार छः सौ अड़तालीस रुपये, एच आर ए मिलता है दस हज़ार चवालीस रुपये, ट्रैवल अलाउंसेस मिलते हैं आपको अड़तालीस सौ चौबीस रुपये के आसपास। जो आपकी ग्रॉस सैलरी बनती है वो बन जाती है लगभग आपका चौंसठ हज़ार सात सौ सोलह रुपये के आसपास। तो काफ़ी अच्छी सैलरी मिलती है। लगभग आपका जो एनुअल पैकेज जाता है वो आपका सात लाख बीस हज़ार रुपये के आसपास तक जाता है। तो काफ़ी अच्छी जॉब मानी जाती है इफको की। इसकी वैकेंसीज भी आपकी हर साल आ रही हैं, इसके लिए भी आप ट्राई कर सकते हैं। इफको में भी आप प्रिपरेशन कर सकते हैं इसके लिए। और अगर बात की जाए कि इफको की आप तैयारी कैसे करें, तो इफको की तैयारी के लिए हमारे एग्रीकल्चर जीके ऐप पे कंप्लीट बैच अवेलेबल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस बैच में आपका इफको की कंप्लीट तैयारी कराई जाती है। प्री, मेंस और इंटरव्यू तीनों के लिए आपका कंप्लीट तैयारी इसमें कराई जाती है। इस बैच को आप ले सकते हैं। और अगर आपको इफको के लिए ई बुक चाहिए तो इस ई बुक को आप बाई कर सकते हैं। फोर फिफ्टी रुपीज़ पड़ेगा आपको इस ई बुक का। इसकी पीडीएफ कॉपी आपको मिल जाएगी। अगर आपको इसका सैंपल देखना है या ई बुक बाई करनी है तो मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं आप।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका आ जाता है एफ डबल एस ए आई की सेंट्रल फूड सेफ्टी ऑफिसर की जॉब। जो आपका फसाई है इसकी तरफ से सेंट्रल फूड सेफ्टी ऑफिसर की जॉब आती है और इस जॉब में भी आपका BSc Agriculture वाले अप्लाई कर सकते हैं। ये भी आपकी काफ़ी अच्छी जॉब है, काफ़ी अच्छी सैलरी यहाँ पे आपको मिलती है और इसकी वैकेंसी आपकी हर दो से तीन साल के अंतर पर आती है। इस साल इसकी वैकेंसीज आ सकती हैं, तो इसकी तैयारी भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। अगर बात की जाए सेंट्रल फूड सेफ्टी ऑफिसर की, तो इसका जो एग्ज़ाम होता है, इस एग्ज़ाम को आपका ministry of health and family welfare कराती है। ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट दी हुई है, इस पर जा करके आप जानकारी ले सकते हैं। सेंट्रल फूड सेफ्टी ऑफिसर की जॉब आती है, एग्ज़ाम इसमें ऑनलाइन होता है। इसके अलावा इसमें जो सिलेक्शन होता है वो आपका दो स्टेज में होता है। पहले आपका फेज वन का एग्ज़ाम होता है, फिर आपका फेज टू का एग्ज़ाम होता है। दोनों पेपर आपके ऑनलाइन होते हैं। पेपर आपका हिंदी में भी होता है और इंग्लिश में भी होता है। अगर बात की जाए फेज वन के पेपर के बारे में, तो इसमें आपके 120 क्वेश्चन रहते हैं और 480 नंबर के आते हैं। ये फेज टू में आपका जो है क्या रहता है, 80 क्वेश्चन आता है और आपका 240 नंबर का रहता है। तो ये आपका इसका जो है एग्जाम पैटर्न हो गया, सिलेक्शन प्रोसेस हो गया। अगर बात की जाए कि आपका इसमें अप्लाई करने के लिए आपके पास क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तो अगर आपने अपनी BSc Agriculture कर रखी है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जिनके पास जो है food technology, dairy technology, biotechnology, oil technology, agriculture science में आपका वेटरनरी साइंस में, बायोकेमिस्ट्री में, माइक्रोबायोलॉजी में, या अगर आपके पास मास्टर्स डिग्री है केमिस्ट्री में, मेडिसिन में अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपका डिग्री यहाँ पे लिखी हुई है। यहाँ पे मोटा मोटा ये वीडियो जो आपकी BSc Agriculture वाले हैं उनके लिए है। तो ये आपको ध्यान रखना है मोटा मोटा कि जो BSc Agriculture ग्रेजुएट हैं वो सेंट्रल फूड सेफ्टी ऑफिसर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी जॉब है। अगर बात की जाए कि सेंट्रल फूड सेफ्टी ऑफिसर बनने के बाद आपको सैलरी क्या मिलती है, तो काफ़ी अच्छी सैलरी यहाँ पे आपको मिलती है। सैलरी की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपको जो है सैलरी मिलती है चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये के आसपास। काफ़ी अच्छा सैलरी मिलता है आपको, तो इसके लिए भी आप ट्राई कर सकते हैं। इसकी वैकेंसियाँ आपकी हर दो से तीन साल के अंतर पर आ जाती हैं। अगर बात की जाए कि इसकी तैयारी आप कैसे करें, तो इसकी तैयारी के लिए इस बैच को आप ले सकते हैं। Central food safety officer technical officer के लिए कंप्लीट ये बैच अवेलेबल है। इसमें आपकी कंप्लीट तैयारी कराई जाती है एग्जाम की। इस बैच को आप agriculture GK ऐप को इंस्टॉल करके या हमारी वेबसाइट agriculturegk dot in पर जा करके ले सकते हैं। सारे फीचर्स यहाँ पे लिखे हुए हैं। डेमो क्लास आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगी, जा करके आप चेक कर सकते हैं, इसको बाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट आपका नंबर फाइव पे आती है एफसीआई की job. Food corporation of India में भी आपकी जॉब आती है और इन जॉब में भी आपका जो फ्रेशर होते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। अगर बात की जाए कि इसमें अप्लाई करने के लिए क्या क्या चाहिए होगा आपको, तो इसमें आपका जो bsc Agriculture वाले हैं इनके लिए आपकी मैनेजर की वैकेंसी आती है टेक्निकल की, और असिस्टेंट ग्रेड थ्री की वैकेंसी आती है टेक्निकल की। ये वैकेंसियाँ आपकी आने वाली हैं, ये वैकेंसियाँ आपकी आ सकती हैं। bsc Agriculture वाले अप्लाई कर सकते हैं इसमें मैनेजर के लिए। इसके अलावा आपका जो है बीटेक डिग्री या बीई डिग्री जिनके पास है फूड साइंस में, वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एफसीआई असिस्टेंट ग्रेड थ्री टेक्निकल की अगर बात की जाए तो अगर आपके पास bsc Agriculture है तो आप अप्लाई कर सकते हो, या अगर आपके पास बीएससी है बॉटनी, जूलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री में, माइक्रोबायोलॉजी में, फूड साइंस में, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। या अगर आपके पास बीटेक या बीई की डिग्री है फूड साइंस में, फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में, बायोटेक्नोलॉजी में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ साथ में प्रोफिशिएंसी इन कंप्यूटर भी आपको होना चाहिए, यानी कि कंप्यूटर को यूज करना आपको आना चाहिए। तो ये आपका इसकी जो है एफसीआई की जो एलिजिबिलिटी है वो हो गई। अगर बात की जाए एफसीआई के सैलरी वगैरह के बारे में, तो जो आपका एफसीआई मैनेजर टेक्निकल होता है, टेक्निकल की जो सैलरी होती है वो आपका चालीस हज़ार से एक लाख चालीस हज़ार रुपये पर मंथ होती है। काफ़ी अच्छी सैलरी मिलती है यहाँ पे। असिस्टेंट ग्रेड थ्री टेक्निकल में आपका अट्ठाईस हज़ार दो सौ से आपका जो है seventy nine two seventy nine thousand two hundred rupees per month salary आपको मिलती है। तो काफ़ी अच्छा सैलरी यहाँ पे आपको मिल रहा है। अगर बात की जाए एज लिमिट की, तो जो आपका टेक्निकल होता है एफसीआई मैनेजर, इसकी एज लिमिट होती है अट्ठारह से अट्ठाईस साल। असिस्टेंट ग्रेड थ्री टेक्निकल की होती है इक्कीस से सत्ताईस साल, और कैटेगरी वालों को एज में छूट मिलती है। तो ये आपका इसमें जो है हो गया एज लिमिट के बारे में इंफॉर्मेशन। अगर बात की जाए छूट के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका कैटेगरी वाइज छूट दी हुई है, क्या मिलती है इसको आप यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये आपकी वैकेंसी है, ये वैकेंसी भी आपकी हर दो से तीन साल के अंतर पे आती है। आपकी जो एफसीआई असिस्टेंट ग्रेड थ्री और एफसीआई मैनेजर की जो वैकेंसियाँ हैं वो आपकी आने वाली हैं, दिसंबर तक वैकेंसियाँ आ सकती हैं, तो इसकी भी तैयारी आप स्टार्ट कर सकते हैं। ये आपकी टॉप फाइव जॉब हो गई जो कि आपका bsc Agriculture ग्रेजुएट जो फ्रेशर है वो अप्लाई कर सकते हैं। और अगर बात की जाए एफसीआई के बारे में, तो एफसीआई के प्रिपरेशन के लिए कंप्लीट बैचेस हमारे agriculture GK ऐप पर अवेलेबल है, हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। आप agriculture GK ऐप को इंस्टॉल करिए, हमारी वेबसाइट agriculturegk dot in पर जाइए, वहाँ जा कर के आप इन बैचेस के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और बाई कर सकते हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। मेरे व्हाट्सएप नंबर की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके अलावा agriculture GK ऐप को इंस्टॉल करें जिससे आपकी प्रिपरेशन अच्छे से हो सके। अगर आप किसी भी एग्रीकल्चर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ साथ में हमारे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें। Thank you.